Hi friends, I am Rahul from webrpoint. आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपने wordpress Website के अंदर एक custom sidebar कैसे लगाते हो। अगर आपकी wordpress Website के अंदर मल्टीपल पेजेस है, आपको किसी एक पर्टिकुलर पेज के ऊपर साइड बार लगाना है तो आप ये काफ़ी इजीली कर सकते हो। और अगर आप उस साइड बार के इनसाइड में लेटेस्ट न्यूज़ डिस्प्ले करना चाहते हो, image डिस्प्ले करना चाहते हो, contact form लगाना है, तो ये सब कुछ आप काफ़ी आसानी से कर सकते हो। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और समझते हैं कि wordpress Website के अंदर custom sidebar लगाने का क्या तरीका होता है।
तो जैसे ये आपकी एक wordpress की वेबसाइट है, यहाँ पे जैसे सपोज करो ये एक wordpress की वेबसाइट आपको दिख रही है और इस वेबसाइट के ऊपर अब मुझे एक custom sidebar लगाना है। जैसे सपोज करो मेरा ये अबाउट अस का एक पेज है और मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे सपोज अगर ये मेरा स्लाइडर चल रहा होता, इस स्लाइडर के नीचे एक साइड बार मुझे ऐड करना था अपने इस पेज पे, या फिर मैं कॉन्टेक्ट अस के पेज पे क्लिक करता हूँ, यहाँ मुझे एक साइड बार अपना लगाना है, अपना custom sidebar लगाना है जो इसकी ऑलरेडी थीम के इनसाइड में है वो यूज़ नहीं करना है। तो आप वापस से अपने डैशबोर्ड में आना है, आपको प्लगइन के ऐड न्यू ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐड न्यू ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको क्या लिखना है, custom sidebar. आपको सिंपल लिखना है custom sidebar. तो यहाँ पे आपको प्लगइन के लिस्ट में नीचे काफ़ी सारा रिजल्ट अवेलेबल हो जाएगा। आपको क्या करना है, जैसे अभी ये पहले नंबर पे आ गया custom sidebar dynamic visit area manager, ये प्लगइन है। इसके इंस्टॉल now button पे आप क्लिक कर दोगे, ये प्लगइन आपके wordpress डैशबोर्ड के अंदर इंस्टॉल हो रहा है। अभी इसे इंस्टॉल होने देते हैं। जब ये इंस्टॉल हो जाएगा तो इसके बाद आपको एक फैसिलिटी प्रोवाइड हो जाएगी, मतलब कि आपके पास एक ऑप्शन होगा जिसकी हेल्प से आप अपने wordpress के हर एक पेज के अंदर अपना एक इंडिविजुअल साइड बार क्रिएट कर सकते हो। और उस साइड बार के अंदर अगर आपको अपना लेटेस्ट न्यूज़ डिस्प्ले कराना है, image डिस्प्ले कराना है, या फिर आपको एक contact form डिस्प्ले कराना है, आप सब कुछ कर सकते हो काफ़ी आसानी से। तो अब आपको इसे एक्टिवेट कर देना है। एक्टिवेट बटन पे मैंने क्लिक कर दिया, अभी एक्टिवेट हो रही है यहाँ पे। जैसे ही एक्टिवेट हो जाएगा इसके बाद अपने विजिट वाले पोर्शन में चलेंगे, तो इसे एक्टिवेट होने देते हैं। वापस से सपोज मैं अबाउट अस के पेज पे लगाने वाला हूँ, तो अब आते हैं यहाँ पे अपीयरेंस के इनसाइड में, विजिट पे क्लिक करो आप। तो देखो ये एक ऑप्शन आ गया आपके पास, create a new sidebar, ये एक ऑप्शन बन के आ गया। आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना है। तो अब आपसे पूछ रहा है नेम, अब मैं अबाउट अस के लिए बना रहा हूँ, about us page sidebar, मुझे इस पेज के लिए बनाना है। काफ़ी लंबा नाम हो गया, तो क्या करते हैं, अबाउट लिख देते हैं ओनली, अबाउट साइड बार। अब आप डिस्क्रिप्शन भी डाल सकते हो, आपके ऊपर है। आप ये कस्टम सेटिंग भी यहाँ पे देख लेना है कि आपकी, आपको जो भी यूज़ करना हो। मैंने यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर दिया।
तो ये देखो आपका एक यहाँ पे अबाउट साइड बार क्रिएट हो गया। अब इसमें आपको क्या दिखाना है, image रखना है आपको, गैलरी डिस्प्ले कराना है, मेन्यू रखना है आपको, पेज डिस्प्ले कराना है, पोस्ट डिस्प्ले कराना है। आप यहाँ से कोई भी एक जो अवेलेबल विजिट है उसकी हेल्प से आप इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ डाल सकते हो या फिर इसकी क्लिक पे डाल सकते हो। सपोज अभी मैं एक टेक्स्ट नॉर्मल दिखाता हूँ आपको डाल के, जैसे एक टेक्स्ट का ये ऑप्शन है, इस टेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। अभी इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। अब आपको जैसे ये मैंने रिफ्रेश पे क्लिक कर लिया, इसके वापस आते हैं टेक्स्ट पे, ये आ गया आपका अबाउट साइड बार है, ऐड विजिट पे आप क्लिक कर दो इस पे, ये देखो दिख रहा है अब आपको। जैसे इसमें मैं अगर लिख दूं latest न्यूज़, मेरी वेबसाइट में जो भी साइड बार है यहाँ पे latest न्यूज़ डाल दिया आपने। अब आप टेक्स्ट में आ जाओ, जैसे यहाँ पे लिखते हैं, मैंने सिंपल लिखा टेस्ट वन टेस्ट टू डाल दिया, ठीक है। बोल्ड कर लो, इटैलिक कर लो, यहाँ पे आपको जो भी यूज़ करना है आप यहाँ पे यूज़ कर लेना। अभी सिंपल मैं सेव कर देता हूँ इसे, मैं इसे एज ए एग्जांपल आपको दिखा रहा हूँ कि आपको ये साइड बार कैसे लगाना है। आपने बना लिया एक यहाँ पे साइड बार अपना कस्टम, अबाउट अस का पेज है, यहाँ से जाओ आप एडिट बटन पे क्लिक कर दो इसके। जैसे आप एडिट बटन पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा राइट साइड में, आपको नीचे जाना है स्क्रॉल करके। अब देखो यहाँ पे ये साइड बार का ऑप्शन दिख रहा है आपको, इसमें आपको दिख रहा होगा साइड बार, यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है साइड बार, इस पे आपको क्लिक करना है। कौन सा साइड बार सिलेक्ट करना है आपको, देखो अबाउट का साइड बार सिलेक्ट करना है मुझे। अबाउट के पेज पे मैंने एक साइड बार बनाया है यहाँ पे अपना कस्टम, अपडेट बटन पे क्लिक कर देता हूँ मैं। अब यहाँ पे व्यू पेज पे आपको क्लिक कर लेना है। अब आप देखोगे ये देखो ये क्रिएट हो गया आपका साइड बार। यहाँ पे test one test two display में आ रहा है। सपोज इसकी जगह मैं एक image दिखा देता हूँ, ये भी आप कर सकते हो। आप जैसे विजिट वाले सेक्शन में आ गए, यहाँ से आप इसे डिलीट कर दो और मैं इसमें एक image को डिस्प्ले कराना चाहता हूँ, तो मैंने image पे क्लिक किया, ऐड विजिट पे चले जाते हैं। देखो जैसे image डिस्प्ले कराना है, सपोज मैं इसमें किसी पर्सन की डिस्प्ले कराता हूँ image, या फिर मेरे पास ये कैमरा की image है, मैंने इसे क्लिक कर दिया, सेव कर दिया। अबाउट अस पेज को रिफ्रेश करो, ये देखो ये आ गई यहाँ पे कैमरा की image. इसी तरीके से जैसे कॉन्टेक्ट अस का पेज है, यहाँ पे आओ और इस पे आप कुछ और दिखा दो साइड बार, एक नया साइड बार बनाते हैं। वापस से विजिट वाले सेक्शन में जाके क्रिएट न्यू साइड बार पे क्लिक किया, यहाँ पे लिखता हूँ मैं कॉन्टेक्ट अस, Sidebar, आपको यहाँ पे क्रिएट साइड बार पे क्लिक कर देना है। सेम वही तरीका यहाँ पे। अब इसमें कोई दूसरा चीज़ दिखाते हैं, लाइक दूसरा ऑप्शन इसमें यूज़ कर लेते हैं। अ, जैसे देखो वीडियो का ऑप्शन है, अगर वीडियो है तो वीडियो आप लगा सकते हो। अभी मैं वीडियो का ऑप्शन ले नहीं रहा हूँ यहाँ पे, मैं एक नॉर्मल कैलेंडर दिखा देता हूँ वापस से। एक मिनट, इसे पहले सेव करने के बाद आपको क्या करना है, आप एक बार रिफ्रेश कर दो। अगर आपका ऐसे होने लगे तो इसे मैं लगा देता हूँ कॉन्टेक्टस के साइड बार के अंदर। ये कैलेंडर लगा दिया मैंने। और दूसरी चीज़ आप इसमें मैं कुछ और भी लगा देता हूँ ताकि आपको ये दिख जाए कि एक प्रॉपर साइड बार है। पेजेस का ऑप्शन डाल देता हूँ, ऐड टू विजिट कर देता हूँ। वापस से आते हैं कॉन्टैक्टस की पेज पे, इसे एडिट बटन पे आप यहाँ से क्लिक कर दोगे। अगेन उसी तरीके से इसमें आपको चेक करना है, नीचे जाना है, यहाँ पे देखो साइड बार का ऑप्शन है, आपको कॉन्टैक्ट वाला साइड बार यूज़ करना है जो आपने इस पेज के लिए बनाया है। अपडेट बटन पे क्लिक कर दो, व्यू पेज पे क्लिक करो, तो अब आपको यहाँ दिखेगा, ये देखो साइड बार बन गया आपका, ये इसमें आपको दिख रहा है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि आप अपने हर एक पेज के लिए एक अलग साइड बार बना सकते हो। आपको बस एक प्लगइन यूज़ करना है, उसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा क्रिएट न्यू साइड बार का, जिसकी हेल्प से आप एक साइड बार क्रिएट कर सकते हो। आप अपना विजिट लगा लेना जो भी आपको डिस्प्ले यहाँ पे करना हो। तो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मैं आपके लिए इस तरह के और वीडियोस लाता रहूँगा। Thank you.